नमस्क्र दोस्तों वैसे तो साल 2000 में हम बिहार से अलग जरूर हो गए बर जिस मकसद या मातकांशा के साथ हम अलग हुए वो मकसद आज भी काफी पीछे छूट गया है हैरानी तब होती है जब किसी देश का 40% से अधिक मिंदस किसी एक परदेश में रिजर्व होने के बावजूद भी उस शेत्र का 42% आबादी पोबर्टी लाइन के नीचे है हम कितने अनभोचिनेट हैं सेपरिशन के 23 सरवाद भी जारकंट यूमन डवल्लप्मेंट इंडेक्स में 32 पोजिसंस पर है हमारा पर कैपिटा इंकम एक लाख साथ हजार चार्शो चार्श रुपईया है जो कि हम देश के 30 पोजिसन पर एक्जिस्ट करते हैं हमने पिछले तक वीडियो जरूर देखना क्योंकि एंड में में खास करके कि रेडी और को डर्माल लोग सबाके कुछ बढ़े और महत्मून पर यूजना ओपर भी डिस्कुस करूंगा तो प्लीज पीडियो को पूरा जरूर देखना हमारा पहला पर योजना है राची है डपलप हो रहा है वैसे आज के डेट में इस्टेशन का साउथ साइड में आज काम अंडर वे जहां रेलवे ऑफीसर्स के लिए क्वार्टर्स और रेसिडेंशल प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है यहां पर कंस्ट्रक्शन 2023 में शुरू हुआ था हाला कि प्रधान मंत्री जून 2025 तक बन कर तयार हो जाएगा जो तक कि बन पूरा परीशत 90 एकड़ में फैला होगा इस 90 एकड़ में नॉर्थ विल्डिंग और साउथ विल्डिंग के हलावा एयर कॉनकोर्स एक्स्टेंशन्स ऑफ हटिया एपफोबी एक्जिस्टिंग प्लेटफॉर्म्स का 17 लिप्त भी लगाए जाएगी ताकि देवियंग फ्रेंडली एस्टिशन्स हो सके दूसरा साइव गंच मुल्टी मॉडल ड्राइपोर्ट परियोजना दरसल दोस्तों यह जारखंड के लिए बहुत इंपोर्टेंट परियोजना है क्योंकि जारखंड एक लेंड लॉक्ड से टेट नहीं है और इसलिए जब रैंड लोग्न देश दुनिया तक पहुंचता है और इसलिए यह साहिब कंच का ड्राइपोर्ट पर योजना हमारे जारखंड के लिए एक महत फूल पर योजना है वैसे तो फेस वन का उद्खाटन पीम मोजी जवारा 2019 में ही कर दिया था जबकि फेस टू और फेस थ्री अभी भी अंडर हुए है हाला कि इस पर्योजना को लेकर कई सिकायत में भी है बताया जाता कि काम काफी धीमा है कोई डिट लाइन्स फिक्स नहीं है लोकल को मुआवज़ सरी से नहीं मिल पा रहा है ऐसे में कई सारी समस्या है इसी बीच इन चुनोतियों को हैंडल करते वे अगर यह मल्टी मॉडल ड्राइपोट अगर विसे इस रूप से जिस्तारी के से प्लैन किया गया अगर विक्सित होता है तो निश्चित तोर पर इस में इंडेस्ट्रियर रिवुलिशन होगा आसपास में लॉजिस्टिक इंफ्रिस्ट्रिक्ट्र बहतर होगा कनेक्टिविटी के नए संसादन एड होंगे और कहना कहें इस रीजन में रोजकार के नए आउसर फुलेंगा दोस्तों मैं यहां पर बताना चाहूंगा इस ड्र कोच रोड मिला पर 22 कुलूमेटर का पूरा सेक्शन डवलब कर रहे हैं अपने इस समय सीमा से पहले बना कर कंप्रेट कर दें तीसरा पर यूदना और मांजी कोला एक्सपेस्वे प्रोजेक्ट वैसे तो आज जारखन में 75,000 कोड की नेशनल हाइवे सडके हैं और साथ गर Ergebnis हो रहा है या फिर उसका extension हो रहा है बड्यो औरमान जी कोला एक्सपेस्वे लागत से पहली बार जहारखन में अपना पहला एक्सप्रेस वे बनाया जारा है उम्मीदे 25 तक एक्सप्रेस वे तैयार हो साएगा जिसका फेस वन बोकारों के जेना मोर से गोला तक बनाया जा रहा है वहीं फेस्टू गोला से लेके और मांजी के बीच बनेगा जो पूरी तरसी धारखन का अपना ग्रिन फिल्ड एक्सप्रेस वे होगा और यह जारखन का पहला अपना एक्सप्रेस वे भी होगा जिसकी लंबाई 60 किलोमेटर होगी और इसे फोर लेंड के तरज पर विक्सित क पर योजना दोस्तों अब रिसेंटली तीन माई 24 को कैबिनेट कमीटी ऑफ एकोनॉमिक एफेर सिसी ए की बैठग में ही आश्वनी ब्यासनुजी दोहरा आठ नए हाइस्परी रोड के एनॉंसमेंट के दौरान ही इस एक्सप्रेस वे को एनॉंसमेंट किया है दोस्तों वै माँ से जारखन के गुमला तक प्रस्तावित है इसे फोर लेंट के तर्ज पर विक्सित किया जाएगा चुक्के हैवेड अम्यूनिटी मोड के तहता निकि हम के तर्ज पर यह विस्थार किया साएगा पूरा कोईडोर 155 किलो मिटर का होगा जिसे सेंट्रल गवर्मेंट 447 73 कोट की लागत से तयार करेगी इससे इंटर इस्टेट कनेक्ट्वीटी तो मजबूत होगा ही जारखन 36 के मिनरल्स रिजर्वड एरिया को भी बेहतर कनेक्ट्वीटी के साथ लोजिस्टिक मोवमेंट को फास्ट और स्मूथ करने में मदद करेगा फिप पर्योजना कोनार कनाल पर्योजना वैसे कहने के लिए जारखन का मोस्ट अवेटेट पर्योजना में से एक है इसका कंस्ट्रक्शन पिछले 45 साथ से हो रहा है बड़ चुकी दोस्तों जब मैं वीडियो सेयर कर रहा हूं तो मैं आपको बताना चाहूंगा 28 अगस्त 2019 को ततकालिन मुख्य मंत एरिया में कनाल तूड़ जाता है और हमेशा के लिए पूरा पर्योजना बंद हो जाता है हाला कि जब यह इंफॉमेशन सेयर कर रहा हूं तो मैं आपको बता दूं यहां पर मरमत काफी तेजे से हो रहा है और आसार लग रहे हैं कि जल्दी यह बंद कर तयार हो जाएगा वैसे बनने के बद गिरेटी बोकारो और हजारी बाग के 83 गाओं में 62,895 हेक्टेर लेंड को एरिगेट करने में मदद करेगा वैसे मैं बता दूं 1978 में इस पर्योजना को सुरू किया गया था उस वक्त इसकी लागत 12 करोड थी पर आज इस पर्योजना की लागत 2,176 यह तो खेर 5 महत्पून पर योजना आए थी बट ऐसा नई की जार्खन में इतना ही प्रूजक्त है इसके अलावा जार्खन में नई सिच्छा पॉलिसी की तहट सबी डिस्टिक्स में नर्सिंग कॉलिज ओपन करने पर कवायत शुरू हो चुकी जल्दी इस पर पॉजिट प्रपोजल्स भी सामने आई है जल्दी मुख मती MOU साइन कर सकते हैं जार्खन में पहली बार 17 नए तकनिकी संस्थान ओपन होने जा रहे हैं जिन में से 38 पूराने कॉलेजिस का भी बिल्डिंग्स रेनवेट होगी जिसमें गिरीडी जामवा और कोडर्मा के भी कई कॉले जार्खन में अलग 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 रीजन में मन्जूरी एप्रूब्ड है परधान मंत्री जनपाती अदिवासी नया महा अभ्यान योजना कहते है एक 90 नए आगनबाडी सेंटर दोरह ऑपन किये जाएंगे जार्खन के अलग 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 रीजन में जबकि राची में आई- स्मार सिटी जिससे अंगीनत पर्यूजना है आज जार्खन में बन रहे हैं बर देखने वाली बात यह है कि हमारे ग्रेडी रीजन्स में क्या बदलाव हो रहे हैं तो मैं आपको बता दूँ ग्रेडी में रोड का चौड़ी कारण होना है जोकि फोर लेंड के ताज पर वि बढ़ाकर मर्टिफर्शनल डैम पर योजना भी सामिल है छेजर कोड की लागत से इसको बनाया जाएगा जोकि भाल पहाडी और चड्र पहाडी के बीच बढ़ाकर नादी के पास विक्सित किया जाएगा जोकि टिलय या मैथन के बाद इस परकार का या तीसरा बढ़ा डै करेंगे उमीद करेंगे जल्दी हमारे स्टेट की भी दूर्दसा बहतर होगी चलिए आज की छोड़ी सी इंफ्रमिशन में इतना ही वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज शेयर जरू करें जैन दोस्तों